कोरोना महामारी के दौरान जो मुश्किलें लोगों ने सही है, उसी को देखते हुए राजस्थान के Naveen Katara ने इस सब्जेक्ट पर एक फिल्म बनाई है। ये film lockdown के नाम से यूट्यूब पर इकतीस जनवरी को रिलीज होगी। वहीं हमारी संवाददाता कविता चौहान ने बात की फिल्म के प्रोड्यूसर एक्टर Naveen Katara और फिल्म की अभिनेत्री ज्योति प्रभु से।
जैसे कि आपको पता है कि दुनिया भर में जो कोरोना की महामारी फैली हुई है, कोई भी ऐसा देश या शहर ऐसा नहीं है जो इससे बचा हुआ हो। लेकिन इस महामारी के दौरान काफ़ी लोग ऐसे भी हैं जिनका जो क्रिएटिव साइड है वो उभर के आया है। हम बात कर रहे हैं राजस्थान के दो ऐसे लोगों के बारे में जिन्होंने इस लॉकडाउन के दौरान एक फिल्म बनाई है जिसका नाम है लॉकडाउन। और ये जो फिल्म है ये बेस्ड है कि किस तरीके से कि आगे ऐसी सिचुएशन ना आए कि पूरी दुनिया रुक जाए, उस सिचुएशन को देख के उन दोनों ने ये फिल्म बनाई है। हम उनसे बात करेंगे इस फिल्म के जो स्टोरी राइटर हैं, डायरेक्टर हैं, एक्टर हैं, जिनका नाम है Naveen Katara और साथ में उनकी खूबसूरत एक्ट्रेस है ज्योति प्रभु। तो सबसे पहले आपको बहुत बहुत बधाई, आपने एक इतनी अच्छी फिल्म बनाई है। क्या कहेंगे, कहाँ से थॉट प्रोसेस आया इस फिल्म को बनाने का?
हाँ, थैंक यू मैम. मैं जब फर्स्ट लॉकडाउन में जो मैं जब न्यूज़ चैनल्स वहाँ पे न्यूज़ देखता था घर पे, तो ये प्रॉब्लम जितनी फेस हो रही थी तो मुझे लगा कि कहीं ना कहीं हम लोग जब सेकंड लॉकडाउन की बात शुरू होने लगी, फिर बोला कि थर्ड की होने वाली है, तो मुझे लगा कि कहीं ना कहीं अगर हम लोगों ने फर्स्ट में जो गलतियाँ की है वो सेकंड में ना कर दे, और सेकंड में जो गलतियाँ कर की कहेंगे वो थर्ड में ना कर दे। तो मुझे इस चीज़ को लेकर मैं घर पर यही सोचता रहता था। फिर मैंने स्टोरी लिखना शुरू किया, तो जैसे फर्स्ट लॉकडाउन में मैंने पूरी कंप्लीट की स्टोरी, सेकंड में जैसे हम लोग ये लॉकडाउन खत्म हुआ, हम जयपुर, मैं जयपुर आया और जयपुर मतलब घर पे मैंने ये शूट के बाद की टीम को बुलाया और टीम शूट स्टार्ट किया और वो बना ली हम लोगों ने। ओके।
अच्छा, मुझे बताइए कि जो सोशल मैसेज भी आप इस फिल्म के थ्रू देना चाह रहे हैं, जिस तरह से आपने कहानी के बारे में बताया है या लोगों से एक रिक्वेस्ट भी करी है कि ज़्यादा बाहर न जाएं, तो इसमें एक तो नहीं, मुझे काफ़ी सोशल मैसेज मैसेजेस दिखाई दे रहे हैं, लेकिन मेन जो आपका मकसद है वो लोगों को क्या बताना है?
हाँ, मेन मकसद जो हमारा है मैम वो यही है कि हम जो अभी जो गलतियां करना जो हमने पिछले लॉकडाउन में की थी वो इस इस लॉकडाउन में ना करें। इसमें हम लोग कंट्रोल रखें अपने ऊपर, बाहर को काम की वजह से ही निकले और जो गवर्नमेंट की जो गाइडलाइन है उनको फॉलो करें।
ये जो फिल्म है कहाँ शूट करी गई है, कितने दिन लगे इस फिल्म को शूट करने में, कोई गाने वगैरह भी हैं जो किसने कंपोज किए हैं, और अगर आप हमारे लिए कोई अच्छा सा गाना गुनगुना सके, अगर फिल्म में गाने हैं?
मैम
जी, गाने नहीं हैं, ठीक है, गाने नहीं है, लेकिन फिल्म कहाँ शूट की गई है और कितने दिन लगे?
नहीं। नहीं है। एक्चुअली ये मैम दो महीने लग गए थे। ये हमारा जोधपुर में हुआ था, जयपुर में था, टोंक में, देवली।
जी।